याईडी टीवी परसंट राश्ट्रपती रामनात कोविन उप राश्ट्रपती एमवेंकईया नाईडू और प्रधान बंतरी नरेंद्र मोदी ने आज संबिधान निर्माता बी आर अमबेटकर को उनकी 63 वी पुन्डनेतिती पर श्रधांजली अर्पित की हैदराबाद में रेप के आरोपियों को एंकाउंटर में मार गिराए जाने के बाद हर तरफ पुलिस की तारीफ हो रही है हैदराबाद पुलिस का हर तरफ अभिनंदन किया जा रहा है हैदराबाद गैंग रेप मडर केस के आरोप्यों के एंकाउंटर को लेकर अलग-अलग राय सामने आ रही है जहां कई लोगों ने इस एंकाउंटर को सही बताया वही कुछ लोगों ने इस पर सवाल भी उठाए कॉंग्रेस के वरिष्ट रिनेता पूर्व वित्व मंतरी पीच दम्रम ने कहा कि हैदराबाद एंकाउंटर की जाच होनी चाहिए HRD मंतराले के एक वरिष्ट अधिकारी ने ट्विट कर कहा कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में एड हॉप टीचर्स को अगले अकेडमिक सेशन के शुरू होने तक नहीं हटाया जाएगा ग्रेह मंतराले ने 2012 के सामूहिक बलातकार के दोशी विनैश शर्मा की दयायाचिका की फाइल राष्टपती रामनाथ कोविन को फेज दी है ग्रेह मंतराले ने राष्टपती से दयायाचिका को खारिश करने की सिफारिश की है ग्रेटर नौएडा में करीब दो साल पहले कार बेशनेवानी महिला ने खरीदार पर कार ओनर्शिप प्रांसपर नहीं कराने और चलान कटने पर एसपी को शिकायत दे दी एसपी ने मामले में कारिवाई का आदेश दिया और ठाना पुलिस ने कार खरीदार पर रिपोर्ट डर्ज कर ली राष्ट्रपते रामनाद कोविन ने कहा कि पॉस्को एक्ट की अंतरगत सज़ा पाने वाले व्यक्तियों के लिए दया याचिकाव का प्रावधान नहीं होना चाहिए उन्होंने कहा इस बारे में संसक को विचार करना चाहिए हैदराबाद में पशुचिकित्सक के साथ हैवानियत करने वाले चारो आरोप्यों को पुलिस ने शुक्रवार सुभा मुद्भेट में मार गिराया मुद्भेट पर राजनीतिक प्रतिक्रियाएं भी आनी शुरू हो गई है वहीं बहुजन समाजवादी पार्टी की अध्यक्स मायावती ने वुद्भेट पर बयान दिया साथ ही योगी सरकार पर भी हमला बोला दिल्ले की 1771 अनधिकरत कालोनियों में दहने वाले 40 लाख से अधिक लोगों को उनके घरों का मालिकाना हक दिलाने वाले कानून के संसद में पास होने के बाद रधान मंतरी नरेंद्र मोधी को धर्ण्यवाद देने के लिए दिल्ली वीजेपी ने घुरुवार को बहरी दिल्ली के नजबगण इलाके में चन सभा का आयोजन किया हैदरबाद दुशकर मामले में आज सुबर चारो आरोप्यों की पुलिस एंकाउंटर में मौत हो गई इस क्रम में दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विन के जिवाल ने कहा कि चाहे उन्नाव दुशकर मामला हो या फिर हैदरबाद दुशकर मामला लेकिन यह दोनों मामले काफी देरी से सामने आये इसलिए लोगों का गुस्ता इस बार बढ़ने लगा यहे बज़ा है कि इस एंकाउंटर पर सभी लोग अपनी खुशी बया कर रहे हैं यह है डी आइडी में खबरे अब तर इंतिजार कीजिए कल तर